ब्रॉट तो यू बाई अजिलिस डाइगनोस्टिक्स बढ़ा रहे थे या भविश्य में घर वापसी का कोई बैक्ग्राउंड बना रहे थे शरत पवार ने अजीद पवार को माफ नहीं किया ना अजीद पवार को पाटी परिवार से अलग होने से रोक पाए ना बेटी के खिलाफ बहु की दावेदारी से मना कर पाए पहली बार पवार में पलटवार किया है भतीजे अजीद पवार के खिलाफ सगे भतीजे युगेंद्र पवार को खड़ा कर दिया बारामती में पवार के गड़ में फिर पवार वर्सिस पवार हो गया एक ही दिन पहले अजीद पवार ने नामंकन भरा फिर युगेंद्र पवार की बारी आई शरत पवार खुद चुनाव लड़ते नहीं एंसीपी का कोई उम्मीदबार भर रहा तो तब नामांकन कराने जाते भी नहीं लोगसभा चुनाव में सुप्रिया सूले ने बारामती से नामांकन भरा तब भी शरत पवार नहीं दिखे लेकिन विधान सबा चुनाव में पोते युगेंद्र यादव पहली बार नामांकन भरने कलेक्टरेट पहुँचे तो साथ में थे शरत पवार महराश के चुनाव में पोवार का इतना एक्टिव होना कोई मामूली डेवलप्मेंट नहीं है बारामती में पोवार नाम का सिक्का इतना विश्वस नी है और पुराना है कि पोवार को किसी इमोशनल काड़ की जरूरत पड़ती नहीं बस बारामती को इतना याद दिलाया कि 1965 से बारामती से कई चुनाव रड़े पहले प्रचार किया करता था लेकिन अब मेरे लिए यहां के लोग प्रचार की जिम्मेदारी निभाते हैं पवार ने इशारा कर दिया कि बारामती की जनता को ही तै करना है कि उन्हें युगेंद्र का प्रचार करके जिताना है या अजीत को लोग सबचुनाव में बारामती ने बहू की बजाए बेटी को चुना था अब नया धर्म संकट ये है कि भतीजे को चुनना है या पोते को युगेंद्र पवार ने कभी कोई चुनाव नहीं लड़ा लेकिन बुवा सुप्रिया सूले के लिए लोगसभा चुनाव में जम्प कर प्रचार किया था इसी बहाने लोकसभा चुनाव के बहाने विधान सभा चुनाव के लिए जनाधार बढ़ाने का मौका और चुनाव लड़ने का अनुभव मिला युगेंद्र पवार को बारामती में उतारने से पहले शरत पवार ने अपने बिजनेस सोशल सर्विस में जिम्मिदारियां दी हुई है विद्या प्रतिष्ठान शेश्रुनिक संस्थान के कोशा थ्याक्ष है युगेंद्र ने मुंबई और पुने में शुरु आती पढ़ाई के बाद बोस्टरन जाकर फाइनेंस इंशर्वेंस में डिग्री ली लोटकर पिता शीनिवास पवार की कमपनी सर्यू से जोड़ गए सर्यू, रियल एस्टेट, सिक्योर्टी, आटोमोटिव, लोजिस्टिक्स, एग्री कल्चर में काम करती है शर्ट पवार का बड़ा परिवार है जिसमें कुछ तो राजनिती में हैं लेकिन ज्यादतर राजनिती से दूर है अजीद पवार जब बागी हुए तब पाटी में शर्ट पवार कमजोर पड़े ज्यादतर सांसदों विलहाईकों ने अजीद पवार का साथ दिया अजीद पवार परिवार नहीं तोड़ पाए, पूरा परिवार शर्ट पवार के साथ मजबूती से खड़ा रहा जब शर्ट पवार नहीं ये कह दिया कि युगेंदर अजीद से लड़ेगा तो किसी ने मना नहीं किया युगेंदर के पिता शीनिवास पवार ने भी हामी भरी, युगेंदर शर्ट पवार के लिए जरूरी भी है और मजबूरी भी पवार परिवार में कोई और है नहीं जिसकी राजनिती में नई लॉंचिंग कर सके भतीजे राजेंद्र पवार के बेटे रोहित पवार पहले से राजनिती में आकर विधायक बन चुके हैं फिर करजत से चुनाव लड़ रहे हैं अजीत पवार NCP के अध्यक्ष है, पूरे महराष्ट में NCP को जिताने वाले अकेले वही हैं मजबूरी है कि पूरा फोकस बारामती में अपने चुनाव पर लगा नहीं सकते पतनी सुने तरह दोनों बेटे पार्थ और जै पवार के साथ चुनाव संभालेंगी शरत पवार के पास परिवार का मजबूत सपोर्ट सिस्टम है, शरत पवार सुप्रिया सूले मा शर मिला होंगे वैसे पिताशी निवास पवार सक्रिय राजनिती से दूर रहते हैं ग्राउंड पर योगेंद्र का मुकाबला अपने चचेरे भाईयों पार्थ और जै पवार से होगा पार्थ और जै ने मा सुनेतरा का लोकसभा चुनाव में भी पूरा मोर्चा संभाला था अजीत पवार के बड़े बेटे पार्थ पवार को शरत पवार ने 2019 के चुनाव में मावल सीट से लॉंच किया था जो फेल रहा उसके बाद पार्थ को कोई और मौका नहीं मिला जै पवार दुबई में रहकर बिजनिस कर रहे थे अजीत पवार ने अलग पाटी की तो दुबई से बारा मती लोटे सक्रियता देखकर अनुमान लगाया जा रहा है कि अजीत पवार अपने बेटे जै पवार को तयार कर रहे है जब अजीत पवार ने चुनाव से दूर होने का माहौल बनाना शुरू किया तब जै कही ना मुचला था ये संभव है कि अजीत पवार पतनी सुनेत्रा की हार के बाद बेटे जै को दाओ पर लगाने से बच रहे हूँ जै पवार की लाउंचिंग लेट करती पार्थ की रिलाउंचिंग अभी इन्वेटिंग है